ओम शांति। आप सभी को महाशिवरात्रि के उपलक्ष्य में उस शिव परमपिता शिव परमात्मा के शिव जयंती की व शिवरात्रि की बहुत बहुत कोटि कोटि पद्मा पदम बधाइयाँ हों, बधाइयाँ हों, बधाई हों। आप सब जानना चाहेंगे कि महाशिवरात्रि का अर्थ क्या है, ये शिवरात्रि पर्व क्यों मनाया जाता है। एक बहुत ही सुंदर बात आपके सामने रखना चाहूँगा। पूरे भारत में उत्तर चले जाओ, चाहे दक्षिण चले जाओ, चाहे पूर्व चले जाओ, चाहे पश्चिम चले जाओ, हर तीन किलोमीटर बाद हर गांव में कोई ना कोई शिव मंदिर, जिसे शिवालय कहते हैं, वो मिलता है। और वहाँ पर शिवलिंग की प्रतिमा उस शिव परमात्मा की यादगार उसमें दिखाई है। कौन है वो ऐसी हस्ती जिसका पूरा भारत हर गांव में उस गांव को सूना समझा जाता है जहां पर शिवालय व शिवलिंग ना हो, जिसकी इतनी महिमा, इतनी पूजा, इतना कर रहे हैं, तो आप सोचें अवश्य उसने कुछ इस धरा पर विशेष कार्य किया होगा। जितने भी हमारे वो हैं विशेष मंदिर देखो, बड़े-बड़े जितने मंदिर मुख्य भारत के जहां मान्यता टिकी हुई है, जहां आस्था टिकी हुई है, हमारे द्वादश शिवलिंग, वहां पर भी अगर आप देखेंगे वहां भी उस शिवलिंग की प्रतिमा मिलती है, जो कि परम पिता शिव परमात्मा ज्योति बिंदु, जो निराकार ज्योति स्वरूप हैं, जो जन्म मरण से न्यारे हैं, वो ज्योति स्वरूप परम पिता परमात्मा की ये यादगार शिवलिंग की प्रतिमा सब जगह जो मिलती है, तो वास्तव में उसका भाव यही है कि भगवान का हाथ पैर नाक मुंह कान कुछ नहीं है, वो निराकार ज्योति स्वरूप है। उसे कई जगह तो शिवलिंग की जगह ज्योतिर्लिंगम भी कहा है। तो वो ज्योति स्वरूप, लिंग माना चिन्ह, ज्योति का चिन्ह, और शिव का मतलब कल्याणकारी, वो सर्व आत्माओं के कल्याणकारी भी हैं। वास्तव में वो कल्याणकारी पिता ज्योति स्वरूप ज्योति बिंदु इस धरती पर अवतरित होते हैं, उसी की यादगार में शिव जयंती मनाई जाती है। आप देखेंगे वाराणसी में चले जाओ तो वहाँ पर विश्वनाथ का मंदिर, सारे उसी के ही एडजेक्टिव नाम है, गुणवाचक नाम है, विश्वनाथ, सारे विश्व का नाथ। फिर आप देखिए दूसरी ओर सोमनाथ, ज्ञान का सोमरस पिलाने वाला, तो वो है सोमनाथ। फिर आप देखेंगे कि हमारे और आगे जाइए बद्रीनाथ, जिसका वास्तव में विशाल हृदय हो, वो है बद्रीनाथ। केदारनाथ, जो उदारता से संपन्न हो, वो है केदारनाथ। सब जगह आप महाकालेश्वर, कालों का काल महाकाल, ऐसा ईश्वर, उसकी यादगार का ये मंदिर उज्जैन में दिखाया जाता महाकालेश्वर। तो कहीं वैद्यनाथ, कहीं मतलब सब उसी के एडजेक्टिव, उसी के गुणों से वो सब जगह मंदिर मिलते और लाखों भक्तों का तांता लगता। चाहे कश्मीर के अमरनाथ में जाओ, चाहे जम्मू के रघुनाथ मंदिर में जाओ, इतना तांता लगता उस शिव भोले के दर्शन के लिए। तो सोचो क्या है वो हस्ती जिसने इतना बड़ा कार्य किया, जिसकी आज हर व्यक्ति को खींच हो रही है, मैग्नेटिक पुल हो रही है और उसको वो भिन्न भिन्न तरीके से याद कर रहे हैं। तो शिव परमात्मा वास्तव में सर्व आत्माओं के पिता हैं, सभी उसको किसी न किसी रूप से याद करते हैं। शिवरात्रि क्यों मनाई जाती? श्री कृष्ण की जन्माष्टमी मनाई जाती, रविदास जयंती मनाई जाती, श्री गुरु नानक देव की जयंती मनाई जा, सबकी जयंती, लेकिन शिव की रात्रि क्यों? क्या कारण? वास्तव में रात्रि अज्ञान का सूचक है, वास्तव में रात्रि अंधेरे का सूचक है। तो रात में अंधेरा होता तो शिव परमात्मा ज्योति बिंदु वो प्रवेश करके इस वक्त इस सृष्टि पर आकर साधारण मानवी तन उसका आधार लेते और आकर के वो इस वक्त सारी दुनिया से अंधेरा खत्म करके बहुत ही सुंदर दुनिया यहाँ पर स्थापन कर देते। तो रात्रि क्यों दिखाई? जब चारों ओर विकारों का अंधेरा, अज्ञान का अंधेरा फैल जाता, ऐसे टाइम पे परम पिता शिव परमात्मा आते, इसलिए उसे महाशिवरात्रि कहते। तो हमें इस तरह अच्छी तरह से इस बात को समझ लेना चाहिए कि परम पिता शिव परमात्मा निराकार ज्योति बिंदु के अवतरण दिवस की यादगार ये शिव जयंती, जिसे हम सब धूमधाम से मनाते हैं। इसलिए उस शिव जयंती पर हम प्रयास करें उस सत्य पिता शिव परमात्मा को पहचान के सबको उनकी पहचान देवें। और हम देखते हैं कि भिन्न भिन्न तरीके से उसको याद करके वास्तव में जम्मू में जाओ तो जहाँ बीच में शिवलिंग और चारों ओर फिर शालिग्राम।
लाखों शालिग्राम दिखाए, अर्थात आत्माएं तो अनेक हैं, शालिग्राम आत्माओं का सूचक है और शिव परमात्मा का सूचक है। मुझे याद है एक बार मैं बेंगलौर के पास, शायद वहाँ से पचास एक किलोमीटर दूर होगा, पचास साठ किलोमीटर, कोटि लिंगेश्वर मंदिर, भ्राता जी हम आपको कोटि लिंगेश्वर मंदिर दिखाएंगे। हमें ले गए, वहाँ ले गए तो वहाँ देखा कि एक महात्मा ने काफ़ी सारे एकड़ जीवन भूमि में एक करोड़ शिवलिंग की स्थापना की है। छोटे छोटे शालिग्राम कहो शिवलिंग छोटे छोटे, और बीचों बीच एक बड़ा एक सौ आठ फुट का शिवलिंग स्थापन किया। तो पता लगा कि उनका संकल्प था, उन्होंने सारे वेदों शास्त्रों ग्रंथों का अध्ययन करके एक कंक्लूजन निकाला कि इस सृष्टि के पिता जो हैं वो परम पिता शिव परमात्मा है। इसलिए उन्होंने कोटि लिंगेश्वर उनका मंदिर बनाने का विचार किया। और फिर जब वो, जो फिर दोबारा उन्होंने रिसर्च की, कौन सी संस्था है जिसका हर भाई बहन उस शिव परमात्मा के प्रति समर्पित है। खोज करते करते उन्हें समझ में आया ब्रह्मा कुमारी का हर भाई बहन पूरा ही शिव के प्रति समर्पित है। वो शिव बाबा को याद करते, शिव बाबा की मुरली सुनते, शिव बाबा से मीठी मीठी बातें करते, तो वास्तव में ब्रह्मा कुमारीज ईश्वरीय विश्वविद्यालय उन्हें नजर आया। तो फिर वो हमारी दादी प्रकाश मणि जी जब मुख्य प्रशासिका थे उनके पास आए। उन्होंने रिक्वेस्ट की कि मेरे पास तांता लग, लगा रहता है भक्तों का, वहाँ पर सारा ज्ञान समझा, प्रदर्शनी समझा, उन्हें सब समझ आया। तो उन्होंने कहा कि मैं अंदर आश्रम बना कर देता हूँ, वहाँ बहनें रहें और जो भक्तों का तांता लगा रहता है उन्हें सत्य शिव बाबा का परिचय दें कि शिव बाबा कैसे ज्योति बिंदु निराकार ज्योति स्वरूप है। दादी जी ने उनकी एप्लीकेशन स्वीकार की, उन्होंने अंदर ही आश्रम बनाया और बहनें वहाँ रहती हैं। इस तरीके से शिव परमात्मा का कितना हमारे मन में रिस्पेक्ट है वो हमें पता लगता है। इसलिए शिव जयंती के दिन भगवान कहते हैं तुम व्रत रखते हो, अरे भाई तुम इस चीज खाने पीने का व्रत रखेंगे उससे क्या होगा? तुम्हें तो बुराइयों का व्रत रखना है, तुम्हें कमी कमजोरियों का व्रत रखना है। व्रत से ही तुम्हारी वृत्ति परिवर्तन होगी। ये है सच्चा व्रत। उपवास, ऊपर वाले के पास वास करना, उसे कहते उपवास। तो परम पिता शिव परमात्मा इस समय कहते कि बच्चे जो मुझे याद करेंगे वो आगे आने वाली नई दुनिया में मालिक बनेंगे, विश्व के मालिक बनेंगे। इसलिए अब नहीं तो कभी नहीं। ये है शिव जयंती का सही सही रहस्य जो आप सबके साथ हमने शेयर किया। ओम शांति।